Free Fire कब वापस आ रहा है भाई और अनबैन होगा कि नहीं होगा, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं, क्योंकि इसके ऊपर आपने बहुत सारे ऐसे वीडियो देख लिए होंगे जिसमें लोग बता रहे हैं कि इस डेट को आएगा, इस डेट को आएगा या इस इस तरीके से आएगा। तो इस वीडियो में आपको क्लियर करने वाले हैं कि ये सब कितना ज़्यादा सच है, सच है या नहीं है, और free fire अगर वापस आता भी है तो कब तक आएगा, प्ले स्टोर पर आएगा या नहीं आएगा, सब कुछ इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूँ कि इसका कहीं भी कंफर्मेशन नहीं हुआ है, हंड्रेड परसेंट कन्फर्म नहीं हुआ है कि ये free fire वापस आपका आएगा। और आने की तो छोड़ो यार, प्ले स्टोर पर बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि प्ले स्टोर पे भी आ जाएगा। प्ले स्टोर तो बहुत दूर की बात है, अभी वापस आ जाए वहीं बहुत काफ़ी है। और वापस आने का मतलब ये हुआ कि टूर्नामेंट स्टार्ट हो जाए, ठीक है। अभी free fire max है अपने इंडिया सर्वर के अंदर और free fire max काफ़ी अच्छा चल रहा है। जो लोग खेलने वाले हैं, जो लोग इंटरेस्ट रखते हैं, वो अभी भी खेल रहे हैं। मीन्स कि free fire जाने के बाद भी अभी free fire max पे आप उसी तरीके से खेल सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप free fire आएगा तभी आप खेलोगे, तो ऐसा नहीं है कि free fire चला गया तो free fire max पे लोग नहीं खेल रहे हैं, अभी भी खेल रहे हैं। बट जो इंटरेस्ट होता है बहुत लोगों का कम हो गया है, क्योंकि इसका मेन रीजन है आपको पता होगा टूर्नामेंट, क्योंकि टूर्नामेंट की वजह से जो क्रेज बनता है या जो यहाँ पे एक माहौल बनता है वो यहाँ पे बन नहीं पा रहा है। आपको पता होगा कि जब पहले टूर्नामेंट वगैरह हो रहा था free fire का, तो उसमें जो पहला सीजन हुआ था उसमें तो भाई धमाल ही मच गया था, इतनी सारी चीज़ें हुई थी। और अभी उसके बाद जितने भी टूर्नामेंट्स हो रहे थे उसमें रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड तूरे जा रहे थे। और साथ ही साथ आपको पता होगा कि उसमें अपने इंडिया में बहुत सारा, बहुत ज़्यादा ये स्पोर्ट ग्रो हो रहा था। मीन्स कि हर एक बंदा अपना अपना टीम बना रहा था, ग्रो कर रहा था, एक दूसरे से मतलब फाइट कर रहे थे। और इसके अलावा मतलब एक तो free fire करवाता ही था अपना टूर्नामेंट, उसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे मार्केट में ऐप आ गए थे जो कि अपना अपना अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन बना रहे थे, अपना अपना अलग टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करा रहे थे, जहां से बहुत सारे लोग अपना खेल पा रहे थे एंड वहाँ से भी अर्न कर पा रहे थे। मीन्स कि अगर आपका कोई यूट्यूब चैनल नहीं है तब भी आप टूर्नामेंट खेल के वहाँ से कुछ कमा ले रहे थे, और बस ये free fire की बदौलत था। और अभी क्या हुआ कि टूर्नामेंट जब free fire बैन हुआ तो उसके बाद से क्या हुआ कि free fire max तो रहा, मीन्स कि आपके खेलने के लिए रहा, आप समझ लो कि एक एंजॉयमेंट के लिए रहा, बट जो free fire का मेन मकसद है या जो ये स्पोर्ट ग्रो कर रहा था वो अभी इंडिया में नहीं रहा। जो लोग टूर्नामेंट खेलने वाले थे या जो अपना टीम बना रहे थे, जो कैरियर देख रहे थे इसमें, उनका यहाँ पर काम खत्म हो गया। और जैसे आपको पता भी होगा कि पहले जो चैनल पे वीडियो के व्यूज़ जो होते थे वो काफ़ी ज़्यादा आते थे, और अभी जो है आप देख रहे होंगे कि क्या हो गया है free fire यूट्यूबर्स को। तो सीन यही है कि टूर्नामेंट अगर होता है, सबसे पहली बात मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि ये हो रहा है वो हो रहा है, क्योंकि अभी देखो बहुत सारे लोग आपको बता रहे होंगे कि अभी यूपी में कुछ ऐसा मीटिंग हुआ है जिसके बाद से ऐसा लग रहा है कि आएगा। दस तारीख को कुछ लोग बता रहे हैं कि दस तारीख को आपका free fire आ जाएगा, कुछ लोग बता रहे हैं कि प्ले स्टोर पर भी आ जाएगा, बट मैं ये कुछ भी नहीं मानता, क्योंकि रीज़न ये है कि इसमें से कोई भी चीज़ कंफर्म नहीं है और अपने से तुक्का लगाना कोई भी <laughs> बड़ी बात नहीं है। क्योंकि मैं भी चाहूँ तो ऐसे बता सकता हूँ कि गाइस इस तारीख को, इस डेट को आने वाला है, तो इसे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, ठीक है। तो मैं सिंपल यही बताऊंगा कि एक चीज़ है, एक ही हिंट है जिसकी वजह से हम कुछ कर सकते हैं। पहला तो ये कि आपको ई स्पोर्ट का जो है टूर्नामेंट का है वर्ल्ड सीरीज होने वाला है, जो कि I think नवंबर में होगा, तो उसमें ऐसा बताया जा रहा है कि ऐसा हिंट मिल रहा है कि उसमें इंडिया भाग ले सकता है, इंडिया की कुछ टीम्स हो सकती हैं। लाइक ज़्यादातर लोग बता रहे हैं कि दो स्लॉट हो सकता है इंडिया के लिए, मीन्स कि दो टीम जा सकती है इंडिया से। तो अगर ऐसा होता है और इंडियन टीम भी उसमें खेलती है, तो इंडियन टीम अगर खेलती है तो उसके लिए आपको पता होगा कि पहले इंडिया के अंदर से कुछ टीम निकाली जाती है और उन टीम को निकालने के लिए आपस में पहले टूर्नामेंट होता है, मीन्स कि आपस में पहले खेलेंगे, उसमें क्वालिफाई करेंगे, फिर आगे जाके कुछ फाइनल्स वगैरह जीतेंगे, फिर यहाँ से ये जाएंगे, अ, जो होता है वर्ल्ड सीरीज उसमें खेलने के लिए। तो इसमें बहुत ज़्यादा सीन होता है। तो पहले ये इंडिया में ऑर्गेनाइज होगा टूर्नामेंट, तो उसी टूर्नामेंट में बहुत सारे लोग भाग लेंगे जो नॉर्मल पहले, अ, जो खेल रहे थे वो आराम से इसमें खेलना शुरू कर देंगे। तो समझ लो कि अगर टूर्नामेंट फिर से होता है तो सब कुछ होने लगेगा फिर से, और मेरे ख्याल से फिर से क्रेज वहीं वापस आने लगेगा धीरे धीरे। तो एक ही चीज़ है जो कि इस free fire को ज़िंदा कर सकता है, और मेरे ख्याल से वो free fire द्वारा ऑर्गेनाइज टूर्नामेंट वर्ल्ड सीरीज जो कि बहुत बड़े पैमाने पर होना शुरू हो जाए तो सब कुछ सही हो सकता है। और free fire वापस आने की बात है तो अभी भी free fire max है, अगर free fire नहीं भी आता, टूर्नामेंट होने लगता है, टूर्नामेंट सब कुछ चलने लगता है, तो free fire आए चाहे ना आए मेरे ख्याल से नहीं लगता कि कोई फ़र्क पड़ने वाला है, क्योंकि टूर्नामेंट खेलना सब कोई पसंद करता है और टूर्नामेंट से सब कोई को मतलब है ज़्यादातर। तो free fire max में भी आराम से वो खेल लेंगे जो टूर्नामेंट खेलने वाले हैं या जो भी टीम्स वगैरह है। बाकी आप लोग इस बारे में क्या सोचते हो कमेंट में ज़रूर बताना। और जो लोग बता रहे कि ओ बी फोर्टी वन के बाद कोई अपडेट आएगा जिसमें free fire अपने प्ले स्टोर पर आ जाएगा, तो वो भी कोई कंफर्म नहीं है, कोई भी न्यूज़ अभी कंफर्म नहीं है, तो ऐसे झूठ का बोल देना कोई फ़ायदा नहीं होता। बट यही है एक है कि आपका अगर टूर्नामेंट होने लगता है, टूर्नामेंट का कोई भी सीन बनता है, देन फिर आप समझ सकते हो कि फिर से ग्रो हो सकता है अपना ई स्पोर्ट, ठीक है। तो होपफुली समझ में आ गया होगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, bye bye and take care.